राशि चक्रों का व्यक्ति के जीवन में बड़ा महत्व माना गया है और किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व और उसके आने वाले समय के बारे में उसकी राशि के द्वारा आसानी से पता लगाया जा सकता है। ज्योतिष की माने तो रोजाना ग्रहों की स्थिति में बदलाव होते रहते हैं, जिसकी वजह से सभी राशियां प्रभावित होती हैं। ग्रहों में बदलाव होने की वजह से सभी राशियों पर अच्छे और बुरे प्रभाव पड़ते हैं, जिससे कि इन राशियों के व्यक्तियों का जीवन प्रभावित होता है। ज्योतिष की माने तो आज से कुछ ऐसी राशियां हैं जिनके ऊपर सूर्यदेव मेहरबान रहेंगे। इन राशियों का भाग्य हर क्षेत्र में इनका साथ देगा और जीवन की तकलीफ बहुत ही जल्द दूर होने वाली है। यहाँ तक कि इनको कोई बड़ी खुशखबरी भी मिलने की संभावना बन रही है। तो आइए जानते हैं कि सूर्यदेव किन किन राशियों का भाग्य चमकाने वाले हैं। पहला, वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले व्यक्तियों का सूर्यदेव की कृपा से डूबी हुई रकम इनको वापस मिलने की संभावना बन रही है। आप अचानक किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं, जो कि बहुत ही आनंददायक रहेगा। नौकरी के क्षेत्र में अधिकारियों का पूरा सहयोग मिलेगा और जो व्यक्ति शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं, अगर वो पैसा निवेश करते हैं तो उनको अच्छा लाभ मिल सकता है। आपका व्यापार ठीक प्रकार से चलेगा। घर परिवार के सभी सदस्यों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। आपका जीवन आनंददायक व्यतीत होने वाला है। दूसरा, कर्क राशि। कर्क राशि वाले व्यक्तियों को सूर्य देव की कृपा से धन लाभ मिलने का योग बन रहा है। आप किसी भी तीर्थ स्थल की यात्रा पर जा सकते हैं। सत्संग से आपको लाभ प्राप्त होगा और आपका मन शांत रहेगा। कारोबार के सिलसिले में किसी यात्रा पर भी जाने के योग बन रहे हैं और कार्यस्थल में सब कुछ ठीक प्रकार से रहेगा। कुछ लोगों को सहायता भी मिल सकती है। तीसरा, कन्या राशि। कन्या राशि वाले व्यक्तियों को सूर्यदेव की कृपा से किसी भी खास व्यक्ति का सहयोग मिल सकता है। व्यापार में आपको भारी मुनाफा मिलने का योग बन रहा है। घर परिवार के साथ हंसी खुशी समय को व्यतीत करेंगे। आय में वृद्धि होने की संभावना बन रही है। शारीरिक कष्टों से छुटकारा मिलेगा। पुराने निवेश से अच्छा लाभ मिल सकता है। आप कहीं धन निवेश करने की योजना भी बना सकते हैं।
चौथा, तुला राशि। तुला राशि वाले व्यक्तियों को सूर्यदेव की कृपा से जमीन जायदाद से संबंधित मामलों में अच्छा लाभ मिलेगा। आपकी कोई बड़ी समस्या दूर हो सकती है। कार्य क्षेत्र में वरिष्ठ अधिकारी आपकी बातों का समर्थन करेंगे। आपको अपने भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। आपके व्यापार में वृद्धि होगी। धन प्राप्ति के सुगम योग बन रहे हैं और आप शत्रुओं पर हावी भी रहेंगे। पांचवा, कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर सूर्यदेव मेहरबान रहेंगे। आप अपने किसी पुराने मित्र से मुलाकात भी कर सकते हैं, जिससे कि आपका मन बहुत ही प्रसन्न होगा। आप कोई भी बड़ा कार्य करने का मन बना सकते हैं, जिसमें आप काफी हद तक सफल भी हो सकते हैं। आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी और आपके द्वारा किए गए कार्यों में सफलता मिलेगी। घर परिवार में धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन होने का योग बन रहा है। घर के बाहर प्रसन्नता बनी रहेगी। दोस्तों के साथ आप बेहतरीन समय गुजारेंगे। तो दर्शकों, ये थी वो 5 खुशनसीब राशियां जिनको सूर्यदेव ने आड़े हाथ लिया है और इन राशियों की खुशनसीबी है कि सूर्यदेव अब खुद इनके सभी कष्टों को दूर करने वाले हैं और ये राशियां अब अरबपति भी बन सकती हैं। जबकि वहीं कुछ राशियां ऐसी भी हैं जिनके लिए आने वाला समय मिला जुला साबित रहने वाला है। अब हम आपको बताते हैं बाकी की बची हुई राशियों के बारे में और जानेंगे कि कैसा रहेगा इनका आने वाला समय। तो चलिए जानते हैं उन बाकी की बची हुई राशियों के बारे में। शुरू करते हैं सबसे पहले बची हुई राशियों में मेष राशि वालों से। मेष राशि वाले लोगों को आने वाले समय में अपनी सेहत पर खास ध्यान रखना होगा। आप किसी भी प्रकार के वाद विवाद को बढ़ावा मत दीजिए। फिजूल खर्ची होने की संभावना बन रही है। आपके व्यवहार से किसी के साथ कलेश भी हो सकता है। आपके द्वारा जल्दबाजी में लिया गया फैसला नुकसानदायक साबित होगा। जो व्यक्ति व्यापारी हैं उनको अपने व्यापार में थोड़ा संभल कर कार्य करना होगा। कार्यक्षेत्र में अधिक कार्यभार होने की वजह से मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है। साथ काम करने वाले लोगों का साथ भी नहीं मिल पाएगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वाले व्यक्तियों को आने वाले समय में किसी भी प्रकार का कोई भी बदलाव करने से बचना होगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। व्यापार में मन मुताबिक लाभ की प्राप्ति नहीं हो पाएगी।
नौकरी के क्षेत्र में सहकर्मी पूरा सहयोग देंगे और आप अपनी कोई भी अधूरी इच्छा को पूरी करने की कोशिश करेंगे। यहाँ तक कि कोई भी जोखिम भरा कार्य अपने हाथ में मत लीजिए। अब हम बात करते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वाले व्यक्तियों को आने वाले समय में किसी भी यात्रा पर जाने से बचना होगा, वरना दुर्घटना भी हो सकती है। शत्रु आपको नुकसान पहुंचाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन वो सफल नहीं हो पाएंगे। लेकिन आपको सावधान रहने की खास जरूरत है और किसी के ऊपर जरूरत से ज्यादा विश्वास करना भी आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। किसी भी वाद विवाद में ना पड़ें। कोर्ट कचहरी के मामलों से आप दूर रहें। आपका स्वास्थ्य मध्यम रहेगा। अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वाले व्यक्तियों का आने वाला समय मिला जुला साबित रहेगा। रचनात्मक कार्यों में सफलता मिल सकती है। आप किसी शादी या फिर पार्टी में भाग भी ले सकते हैं। आप स्वादिष्ट व्यंजन का आनंद ले पाएंगे, लेकिन नौकरी के क्षेत्र में आपको सावधान रहना होगा। साथ काम करने वाले लोग आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे, इसलिए आप सहकर्मियों से संभल कर रहें। अब हम बात करते हैं धनु राशि वालों की। धनु राशि वाले व्यक्तियों को आने वाले समय में किसी मुसीबत में फंस सकते हैं। आपको कानूनी मामलों का सामना भी करना पड़ेगा और आपको अपने स्वास्थ्य के खास ध्यान रखना होगा। अचानक आपको कोई बुरी खबर मिलने की संभावना बन रही है। कार्यक्षेत्र में अधिक भागदौड़ करनी पड़ेगी। आपको आने वाले समय में धैर्य और संयम के साथ कार्य करने होंगे। आप अपने ऊपर तनाव को हावी ना होने दें। अब हम बात करते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वाले व्यक्तियों का आने वाला समय मध्यम फलदायी रहने वाला है। मित्रों के सहयोग से आपको कोई अच्छा अवसर मिल सकता है। आपको अपनी मेहनत का फल प्राप्त होगा। सामाजिक कार्यों में आप हिस्सा ले सकते हैं, लेकिन पैसों के लेन देन में आपको सावधान रहने की जरूरत है और किसी भी अपरिचित व्यक्ति की बातों में ना आएं। आपका कारोबार ठीक चलेगा। लाभ के अवसर हाथ लग सकते हैं। अब हम बात करते हैं मीन राशि वालों की। मीन राशि वाले व्यक्ति आने वाले समय में किसी मनोरंजक यात्रा पर जा सकते हैं। आपका अचानक कोई रुका हुआ काम पूरा होने से आपका मन खुश रहेगा।
आप अपने कारोबार में कुछ बदलाव भी ला सकते हैं, जो कि काफी हद तक फायदेमंद रहेंगे। आपके विरोधी सक्रिय रहेंगे, इसलिए आपको सतर्क रहने की जरूरत है। जोखिम और जमानत के कार्य बिल्कुल भी न करें। घर परिवार में खुशहाली बनी रहेगी। आपके स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है। खान पान पर आप विशेष ध्यान दीजिए।